हेलो फ्रेंड्स, आपका Dharamshila Kitchen में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लेकर आए हैं आप सबके लिए स्पेशल Gajar Ka Halwa, बहुत ही टेस्टी, और गाजर का सीजन भी चल रहा है तो फटाफट अपने घर पे बनाइए और चलिए रेसिपी शुरू करते हैं।
यहाँ पर मैंने लिया है गाजर, साढ़े सात सौ ग्राम ये गाजर है और इसको अच्छे से धो लिया था और इसको थोड़ा सा मैंने कस भी कर लिया है और बाकी का भी सब कस कर लेते हैं अच्छे से। मुझे ट्रेडिशनल तरीके से ही हलवा बनाना पसंद है। मैंने दो तीन तरीके से ट्राई किया लेकिन मुझे वो टेस्ट पसंद नहीं आया, यही मुझे टेस्ट ज़्यादा पसंद है। तो मैंने बातों बातों में अच्छे से कद्दूकस कर लिया है और फटाफट से हम लोग कढ़ाई बैठाते हैं गैस के ऊपर। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई गरम किया है, इसमें डाल देते हैं दो से तीन चम्मच घी। तो मैंने ढाई चम्मच डाला है अंदाज से, अपने हिसाब से ज़्यादा भी डाल सकते हैं घी। और इसके अंदर डाल देंगे कस किया हुआ गाजर। गाजर डालने के बाद आपको मीडियम फ्लेम पर 10 मिनट तक चलाते हुए पका लेना है। तो इसको मैं बीच-बीच में ढक भी दूंगी, इससे जल्दी थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा गाजर। उसके बाद हम लोग इसमें दूध डालेंगे, तो ढक देते हैं। और ध्यान रखिए गाजर जले ना, बीच में आपको चलाना है। तो ये 10 मिनट हो चुका है और देख सकते हैं सॉफ्ट हो चुका है गाजर। अब इसमें हम डाल देंगे एक गिलास भर के दूध और चला लेंगे। अगर दूध कम लगे तो फिर से ऐड करूँगी, पहले चला के मैं देख लेती हूँ, अगर कम लगे तो मैं वापस डालूँगी। तभी दूध थोड़ा कम लग रहा है, इसमें दूध थोड़ा ज़्यादा डालेंगे तो ज़्यादा टेस्टी हलवा बनता है। तो मैं इसमें और दूध आधा गिलास डाल देती हूँ। तो मैं आधा गिलास इसके अंदर डाल देती हूँ दूध को। और उसके बाद दूध डालने के बाद मतलब टोटल डेढ़ गिलास मैंने दूध डाला है। और डालने के बाद चला लें, उसके बाद फिर से मैं ढक दूँगी। और ध्यान रखें बीच बीच में चलाते रहना है जब तक दूध अच्छे से सूख ना जाए। तो एकदम अच्छे से सूख गया है हलवा, अच्छे से मतलब पक चुका है। अब इसमें बस चीनी डालने के बारी है। तो पहले हम इसमें डालेंगे मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर से बहुत अच्छा टेस्ट आता है, तो इसमें तीन चम्मच हम डाल देते हैं मिल्क पाउडर। अगर आपके पास है तो डालिए, नहीं है तो स्किप कर सकते हैं। आप दूध के क्वांटिटी थोड़ा और बढ़ा सकते हैं। अगर आपके पास खवा है तो भी डाल सकते हैं, जिसको मावा बोलते हैं, तो इससे भी अच्छा टेस्ट आता है अगर मावा है आपके पास तो। और उसके बाद हम लोग डाल देंगे चीनी।
तो चीनी मैंने ढाई सौ ग्राम लिया है। अपने हिसाब से मीठा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। हम लोग थोड़ा मीठा कम खाते हैं, इसीलिए मैंने अपने हिसाब से डाला है। और चीनी डालने के बाद आपको फिर से अब ढकना नहीं है, बस आपको चलाते हुए भून लेना है हलवा को। जितना अच्छे से भूनेंगे उतना अच्छा हलवा आपका बनकर तैयार होगा और टेस्ट में भी मतलब मस्त लगेगा खाने में। तो आप देख सकते हैं अच्छे से भूनने के बाद कितना अच्छा कलर आ गया है हलवा का। एकदम यही हलवा का कलर चाहिए और इस तरीके से ही मुझे हलवा बनाकर खाना पसंद है। किस किस को इस तरीके से हलवा बना के खाना पसंद है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और टेस्ट के लिए डाल देंगे इसमें इलायची पाउडर, थोड़ा सा लास्ट में डाल रही हूँ और चला लेते हैं और हलवा हमारा बन के तैयार हो गया है। और इसमें बस डाल देते हैं ड्राई फ्रूट्स, लास्ट वाला। अपने हिसाब से कोई भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं। मैंने इसमें लिया है काजू, बादाम और थोड़ा सा किशमिश। और फिर से चला लेते हैं, फिर हम इसको बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो गैस को पहले बंद कर देते हैं, अब इसे ज़्यादा नहीं भूनेंगे। तो एक यहाँ पर मैंने लिया है बाउल और इसके अंदर हम डाल देंगे हलवा। तो आप देख सकते हैं कितना रसीला जूसी हमारा हलवा बन के तैयार हुआ है और ये बहुत ही टेस्टी लगता है। और जब भी गाजर के सीज़न आता है ना तो हम लोग हलवा बना के बहुत खाते हैं। मैंने उबाल कर भी टेस्ट ट्राई किया, मतलब उबाल के ट्राई किया, फिर और मिक्सर ग्राइंडर में भी पीस के भी मैंने ट्राई किया, वो सब मुझे टेस्ट उतना अच्छा नहीं लगा जितना कस करके हम लोग बनाते हैं पुराने तरीके से, वही मुझे ज़्यादा पसंद आता है। और थोड़ा सा ड्राई फ्रूट से गार्निश कर देते हैं और हमारा हलवा बनकर तैयार है। और जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नए नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।